नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PAHAL CLASSES YouTube channel पे। आज हम बात करेंगे दोस्तों एक सितंबर के current affairs के बारे में। आज के current affairs में दोस्तों कुल चौदह क्वेश्चन है, उनके बारे में अपन डिटेल में चर्चा करेंगे। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, संसद के अध्यक्षों के पाँचवें विश्व सम्मेलन का वर्चुअली आयोजन किस तिथि को किया गया? तो दोस्तों वो है उन्नीस से बीस अगस्त को। राइट आंसर हो जाएगा इसका ए। दोस्तों यह सम्मेलन लोगों को और पृथ्वी के बीच शांति और सतत विकास प्रदान करने के लिए parliament leadership for the more effective multilateralism के विषय पर आयोजित किया गया। भारत की ओर से ये लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के सम्मेलन के उद्घाटन का समारोह में हिस्सा लिया गया था। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। हाल ही में किसने श्रम ब्यूरो के अधिकारी आधिकारिक लोगों का अनावरण किया? तो दोस्तों वो है संतोष कुमार गंगवार। राइट आंसर हो जाएगा इसका बी। श्रम और रोजगार राज्य मंत्री संतोष कुमार गंगवार ने श्रम ब्यूरो के आधिकारिक लोगों का अनावरण किया। श्रम ब्यूरो के लोगों के नीले रंग का चक्कर एक चक्रदंत जो काम का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व करता है, नीला रंग बताता है और ब्यूरो मेहनत कश कामगारों के साथ काम करता है। इसके साथ राष्ट्रीय ध्वज के रंगों में से मेल खाते हुए एक तिरंगे का ग्राफ गेहूं के कानों के साथ ग्रामीण कृषि श्रम के फल को दर्शाता है। ठीक है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है एग्जाम के हिसाब से, तो इसको नोट कर लीजिएगा। बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन की। भारतीय डाक सेवा ने चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर पंद्रह अगस्त को भारत के भारत में स्थित यूनेस्को के कितने विश्व धरोहर स्थलों को आधारित स्मारक डाक टिकटों पर एक सेट और एक लघु पत्रक जारी किया है? तो दोस्तों वो है पाँच। कितनी संख्या उसकी? पाँच। ठीक है, उसमें पहला समुद्र का चित्रण करते हुए अहमदाबाद का ऐतिहासिक शहर, दूसरा है गोवा के चर्च के और कॉन्वेंट्स, और तीसरा है पट दलक स्मारक समूह है, खजुराहो का स्मारक समूह है और कुतुब मीनार। ये सब इसमें शामिल किए गए हैं पांचों धरोहर। ठीक है, यूनेस्को का मुख्यालय दोस्तों आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ, वही है पेरिस फ्रांस में, और यूनेस्को प्रमुख है ऑड्रे रेजोल, और यूनेस्को की स्थापना 16 नवंबर 1945 में की गई। बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार, हाल ही में किस व्यक्ति को डीबीएस बैंक ऑफ इंडिया का ऑफ इंडिया लिमिटेड का एमडी और राष्ट्रीय वितरण प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों वो है प्रशांत जोशी। राइट आंसर हो जाएगा इसका बी। वह डीबीएस बैंक इंडिया लिमिटेड के प्रमुख निदेशक और सीईओ सुरजीत सोम को रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे। डीबीएस बैंक इसके सीईओ हैं पीयूष गुप्ता और इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों सिंगापुर।
केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री कौन बने हैं? तो दोस्तों वो हैं अर्जुन मुंडा। राइट आंसर हो जाएगा इसका सी। हाल ही में केंद्रीय अर्जुन मुंडा जनजातीय मामलों के मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले ट्राइफेड परियोजना के तृतीय संस्करण केंद्रों के वर्चुअली लॉन्च किया। इस परियोजना को महाराष्ट्र के रायगढ़ और छत्तीसगढ़ जगदलपुर में शुरू किया गया है। इस परियोजना में जनजातीय उद्यमशीलता को बढ़ावा देने में मदद मिलेगी। बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः की। हाल ही में मुथूट फाइनेंस ने कोविड नाइन्टीन को कवर करने के लिए किस इंश्योरेंस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो दोस्तों वो है Kotak Mahindra Kotak general insurance. Right answer हो जाएगा इसका B. Kotak general life insurance के हेडक्वार्टर है, इसका मुंबई है और इसकी स्थापना दोस्तों 2015 में हुई थी। मुथूट फाइनेंस की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर दोस्तों कोची में, इसके फाउंडर हैं एम जॉर्ज मुथूट और इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस केरला में हुई है। बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात की। हाल ही में किसके द्वारा कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए दो उत्पादों पवित्रापति और ओसाद ओसादा तारा लॉन्च किया गया? तो दोस्तों वो है defence institute of advance technology. Pavitrapati एक आयुर्वेदिक आधारित बायोडिग्रेडेबल फेस मास्क है जो बैक्टीरिया वायरस के रोग खिलाफ प्रतिरोध प्रदान करने के लिए वायरस न्यूट्रलाइजर के रूप में कार्य करेगा। ओसादा तारा एक एंटी माइक्रोबायोबल बॉडी सूट है जिसमें सुपर हाइड्रोबिक श्वास एंटी बायो एंटी माइक्रोबायल आराम महसूस करने में के गुण इसमें शामिल के हैं। बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ की। हाल ही में हॉकी इंडिया ने कोविड नाइन्टीन की महामारी को देखते हुए इकसठ जरूरतमंद खिलाड़ियों को कितने हज़ार रुपए की आर्थिक मदद देने की घोषणा की है? तो दोस्तों वो अमाउंट है दस हज़ार रुपये। हॉकी इंडिया कार्यकारी बोर्ड ने कोरोना के संकट देखते हुए बेरोजगार सीनियर व जूनियर इकसठ खिलाड़ियों को तत्काल दस दस हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है। हॉकी इंडिया के कार्यवाहक अध्यक्ष ज्ञानेंद्रो निगोबेहम है। बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ की। भारतीय कप्तान विराट कोहली इंटरनेशनल क्रिकेट परिषद के नवीनतम टेस्ट रैंकिंग के बल्लेबाजों की सूची में किस स्थान पर आ गए हैं? तो दोस्तों वो हैं सेकंड स्थान, दूसरे स्थान पर आ गए हैं। इस रैंकिंग में ऑस्ट्रेलिया के स्टीव स्मिथ पहले स्थान पे हैं। विराट कोहली के साथ 10 में से दो अन्य भारतीय बल्लेबाज भी शामिल हैं। विराट कोहली आठ सौ छियासी अंक के साथ दूसरे स्थान पर बरकरार है, जबकि चेतेश्वर पुजारा सात सौ छियासठ और अजिंक्य रहाणे सात सौ छब्बीस की बल्लेबाजी सूची में क्रमशः आठवें और दसवें स्थान पर कायम है।
बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस की। हाल ही में किस राज्य की छतरपुर पुलिस द्वारा राज्य में कोरोना महामारी के दौरान एक संकल्प बुजुर्गों के नाम अभियान शुरू किया गया? तो दोस्तों वो राज्य है मध्य प्रदेश। राइट आंसर हो जाएगा इसका डी। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री आपको बताया हुआ है दोस्तों शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। इस अभियान के तहत पुलिस द्वारा बुजुर्गों व्यक्तियों के भोजन को लेकर एक स्वास्थ्य तक की देखभाल की जा रही है। इसमें इस अभियान में पुलिस का आदर्श वाक्य यानी देशभक्ति जनसेवा के अनुरूप चलाया जा रहा है। तो दोस्तों मध्य प्रदेश अपन देखें तो बिल्कुल मध्य में स्थित है इंडिया के मैप में, और ये इनके पड़ोसी राज पड़ोसी राज्य भी देख सकते हैं। यहाँ पे अपन उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, तो ये इसके पड़ोसी राज्य भी निहित हैं इसमें, आप मैप में देख सकते हैं दोस्तों। बढ़ते हैं दोस्तों आगे अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने बुलंदखंड जल संकट को हल करने के लिए किस देश के साथ साझेदारी की है? तो दोस्तों वो है इजराइल। राइट आंसर है डी। इस हस्ताक्षरित सहयोग योजना के तहत दोनों सरकारें भारत इजराइल बुलंदखंड जल परियोजना को जल उपयोगिता के क्षेत्र में सहयोग करेगी। भारत इजराइल बुलंदखंड जल परियोजना के तीन घटक हैं, यानी जल संरक्षण, जल कुशल परिवहन और कृषि के लिए उन्नत जल प्रयास। बात करें दोस्तों उत्तर प्रदेश की, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। ठीक है, और इजराइल की बात करें तो दोस्तों ये मिडल ईस्ट की एक कंट्री है। यहाँ की कैपिटल है जेरूसलम और पॉपुलेशन है यहाँ की अट्ठासी पॉइंट आठ लाख वर्ल्ड बैंक 2018 के डाटा के अनुसार। प्राइम मिनिस्टर है यहाँ के बेंजामिन नेतन्याहू और करेंसी है इजराइलियन शकिल। ये इजराइल का मैप है, वर्ल्ड मैप में आप देख सकते हो। ठीक है, ये यहाँ पे इसकी कैपिटल है, ये राज्य है, ठीक है, राजधानी है, और ये इनके पड़ोसी देश हैं। ठीक है, ये आप नोट कर लीजिए। बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह के, भारत के नए चुनाव आयुक्त कौन बने? तो दोस्तों वो हैं राजीव कुमार। राइट आंसर हो जाएगा इसका ए। इनकी नियुक्ति अशोक लवासा के स्थान पर की गई है। राजीव कुमार झारखंड कैडर के उन्नीस सौ चौरासी के बैच के आईएएस अधिकारी हैं। उन्हें जुलाई 2019 में वित्त सचिव के रूप में नियुक्त किया गया था और उन्हें कार्यकाल के दौरान 10 सार्वजनिक क्षेत्र बैंकों में चार विलय करने की प्रमुख भूमिका निभाई थी। मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा 2 दिसंबर 2018 से 21 अक्टूबर 2021 तक इस पद पर बने रहे।
बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्ल्ड स्कूनर चैंपियनशिप 2020 किसने जीता है? तो दोस्तों वो है Ronnie O'Sullivan. Right answer A, Ronnie O'Sullivan ने कीरन विल्सन को 18-8 के स्कोर से हराकर वर्ल्ड स्कूनर चैंपियनशिप 2020 को जीता है। बात करते हैं दोस्तों आज के अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस की। हाल ही में भारतीय तटरक्षक किस स्थान पर एक इंटरसेप्टर नाव आई सी जी एस सी चार सौ चौपन का जलावतरण किया? तो दोस्तों वो है सूरत गुजरात में। Right answer C. I C G S C चार सौ चौपन का निर्माण Larsen and Toubro L N T यानी कि एल एन टी कंपनी का आपने नाम सुना होगा द्वारा किया गया और इसकी अधिकतम गति 35 समुद्री मील अथवा तिरासी किलोमीटर प्रति घंटा है। I C G S C four four five four एक सत्ताईस मीटर लंबी नाव है जो कि 500 समुद्री मील की दूरी रेंज उत्कृष्ट शिपिंग गतिशीलता की क्षमता को साथ सशक्त बनाना सशक्त बनाया गया है। तो दोस्तों इसी के साथ धन्यवाद, मिलते हैं कल सुबह एक बार फिर से। जय हिंद, जय भारत। और जब तक चैनल को अभी तक जो दोस्तों नए जुड़े हैं वो चैनल को लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने ग्रुप वगैरह में ज़रूर डालिएगा दोस्तों, इसको शेयर जरूर करना। इसी के साथ दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।